तो भाई लोग फिस आ गया हम एक बाद और बैत्री नेक्स्ट लेवल जीटे फाइव एंड एन्हेंस की गेम प्ले वीडियो में वाई लोग पिछी वाली वीडियो की बात करें तो भाई पिछी वाली वीडियो में हमारा जो है शेक के लॉंडे के साथ मैटर हो गया था वीडियो बड़ी है लगे तो लाइक के में शेक सब्सक्राइब के तो भाई लोग अभी हम उठे थे और गड़बड हो गई के शेक को हमारे हमने का पता लग यह प्लैन बना दिया मतलब भाई उसने यहां प्लेन भेज़ए हैं फाइटर जैट पेज़ए हैं पूरी को बयबाद करने वाला है और हमें उस चीज़ की information मिल गई है मतलब उसे का लेस्टर को मिल गई है information उसके plan का पता लग जया उसके plan की location भी है लेस्टर के पास में और अभी उसने जो है एक plan बताया है मैं तो भाई plan यह है कि हम क्या करेंगे यहाँ पे पूरे इलाके में तेल करेंगे यहाँ प्रे इलाके में तेल गरना है शेक उसके बंदे हम यहां से मितल निकले ना भाग जाए इसलिए उसके बंदे पूरे इलाके पे भार नजर लगा के बैठे हैं कि मतलब कोई अगर हम भार निकलने कोईश करें भागने की सोचें कुछ भी ऐसा करें तो भाई वो हमें दाब लेंगे अगर हम उड़के जाने कोईश करेंगे हां से हलिकॉप्टर लेके भाएंगे तो उनके पास काफी तकड़े तकड़े आर्पीजी और वो भाई हमें आर्पीजी से मार देंगे तो ट्रेवर केंसे कही है तुम्हें काम करे में थेल गेरो और फिर स्मोक रें बाग्या की आए बहार से निकल जाना तो इस तरीके से हम बच सकते है है stehen आपने एक बंदे को यह एँपर उठाने के लिए हमले से फ़हले उनका इक बंदा यहांपर हमाई हलिकॉप्टर उठाने तो हम क्या से मारके और भाई उनके बंदों को सिग्नल दे देंगे घैंके अभी है घुं के से उड़नी पार कोई दिक्कत आगे हेलिकॉप्टर के अंदर और मैं उड़ाने कोई स्कर रहा हूं उसे और जैसी हमला होने माला होगा क्योंकि लोकेशन हमें पता है यह क्या करेंगे अपना हेलिकॉप्टर उठाखे और तुरंट भाग जाएंगे उन्हें लेगा कि उनका तो प्लेन यहां पोच चुके होंगे उनके लिए कुछ करना भी नियरली इंपोसिबल भजाएगा प्लेंस को रोकना लोकेशन होगा चेंज करना और जब तक उन्हें यह पता देगा कि हम अपना हेलिकोप्टर चुरा के भागें असली में इतने तो भाई हम उनके आपजी की रेंसे भी दूर निकल जाएंगे वह भाई हमाई तेल गेने का शेक के बंदों को इससे नहीं पता लगने का क्योंकि वह लोग एक्जिट्स पर नजर जमाएं बैठे हैं उन्हें यह नहीं पता कि हाँ होटल के अंदर क्या चलता है उस चीजपन का जाद यहां नहीं हो एक पास बास नहीं के तेल वह हैं तो बेंदे चला रहे हैं ठीक है लेकिन उन्हें पर पार्किंग तक ले आएं तेल की लाइन खीचते खीचते और यहां पर पूरी पाकिंग कर यह तो किसी को बहां से चमखने का भी नहीं कि हमने जान क्या लगाई है इसे फैंकते एक दम से लग जाएगी लेकिन अभी हम इसे नहीं फैकने वाले क्योंकि हमें सिग्नल का इंचा करना है ठीक भाई लोग तो आ गया है ट्रैवर का सिग्नल और क्या कहते हैं भाई कर देते हैं स्वाहा इतने महेंगे होटल को स्वाहा ठीक भाई साब पूरे उसमें आग लगी होगी जब फैंकेंगे स्मोक ग्रेंट स्मोक के अंदर से इधर उदर फैंकते चलेंगे स्मोक जिससे कि किसी कुछ शक ना हो यह लगे सब को कि हाँ भाई या आग लगी हुई है उसके दुए में से और आग बढ़े जा रही है और एक्स्टा दुए निकले जा रहा है और भाई स्मोक ग्रेंट फैक्ट नहीं देखो भाई हो गया दिए देखर के पूरे में दुआ ही दुआ और लोगों में भगदर बजगी कि एकदम से इतनी आग कैसे लगगी दुआ कैसे हो गया ठीक भाई साब यह बंदा आया यहां पर यह क्या कहते है हमारे हेलिकॉप्टर को अब यह उड़ना नहीं से लेकर यह सामने मीटर वीटर हैं सारे रडार नहीं है इसके नदर जानते के इतनी अच्छी क्योंकि यह वैसी बस पैसंजर को लेकर उड़ने का है ठीक है भाई साब यह फाइन सिग्जल मिल चुका है ट्रेवर का और उड़त चलते हैं ब्लुकुल पास मी है भोशनी वाले हैं और भाई साब हमारे महां से निकलती क्या द्वा के बंफूट रहे हैं वह भाई साब देखो या पिछे क्या बंफूट रहे हैं धमा धम करके मैं आगे लेके चलता हूं अपना हेलिकॉप्टर ठीक है अर्यार आगे चला आगे आग ठीक है भाई साब यार अभी हम काफी दूर निकल चुके हैं और अभी हमें जाना है मांट चिल्याड की हाईस्ट पीक पे अब सबसे मुश्खिल काम आने वाला है क्योंकि अब क्या है हमें वहां जाक है और भाई अपने हेलिकॉप्टर से कूदना है वही बिना तो भाई दिक्कत जाएगी उन्हें पता लग जाए कि हम कूच चुके हैं अपने हेलिकॉप्टर से हम बचके सेफली जबकि हमें ऐसा नहीं लगने देना हमें ऐसा लगने देना है जैसे कि हेलिकॉप्टर क्रेश हुआ है चांस काफी कम है लेकिन भाई करना तो पड़ेग है और यहां से कूच जाते हैं ओ भाई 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 ठीक है हेलिकॉप्टर प्लेट चुका प्लेटता हुआ है जा रहा है भाई यह तो यह यह टक गया अब क्या करूँ एक काम कतम से आलपीजी माया की निचे फैंक देता हूँ इसका ठीक है भाई साब यहां से जा चुका है हेलिकॉप्टर निचे और पता दी भाई कहां गया हो ओ भाई मैं थोड़ा सा पिछी रहता हूँ मैं निचे की जाऊं लैंडिंग सही रह गई अपनी नहीं तो भाई वैसे यहां पर खड़ी करनी जरूर भी थी क्योंकि एक तरह से बोज़ा सीक्रिट भाई कहा है यह क्या कहते हैं अगर शेक के हाथ लग गया किसी और ऐसे बंदे के हाथ लग गई क्योंकि इसकंदर वह लोकेशन है जहां पर हमें जाकर भी छुपना है तो भाई बोज़ाल मैं लोकेशन उसके अनदर आधी मिल थी उसमें कहा था इस लोकेशन पर जाओ इस मैप अंदर एक वह मतलब तरीका ट्रिक उसका यूज करके और यहां पर लोकेशन ढूंड लो इस मैप के अंदर यहां पर रुकना है और इस अप लिल हाइट पर कि यहां लगतों मैं भाइ यहां से पूरा लो सेंटोस दिख रहा है इतनी तखड़ी चड़ाई है तो ठीक है भाई लोग अभी रात हो गई और सिम्यों जो है हमाई इसलिए कौनिस है गमेरा लाया है बड़ी बहत्रीन सी काल है तुम्हें पर दिखनी होगी अंदेरे में पहाड है पूरे में अंदेरा लाइट वाइट कुछ है नहीं और यहां पर गाड़ी में बड़ी मंदी मंदी चलाने वाला क्योंकि सूपरकार ऐसे है एक दम खत्व है सड़क सड़क लिजानी पड़ेगी और उसमें बड़ी मुश्किल लिजानी है ना तो भाई लोग आ चुके हैं हम उस मेंशन के पास और मैं वाइट में कोई से गमेरा की एक थोड़ी सी स्पेसिकेशन सी बताता हूं तो यह क्या वाई फुली इलेक्रिक सूपरकार है मतलब भाइस के अंदर इंजन है नहीं फुली इलेक्रिक है और कोई से यह बाई एकदम बैटरी नेक्स्ट लेवल सूपरकार बनाती है को इसा इंटीरियर और तुम्हें देख चीड देखो गए सूपरकार से अलग बाकी सूपरकार से अलग के इसके अंदर दो रोम है सीट मतलब यह आगए बैट सकते हैं दो बंदे तीन बंदे पिछे बैट सकते हैं तो वह बाई से के पूरी तरस अलेक्रिक सूपरकार है तो इसलिक्ड का है इसके अंदर भई बहुत जाद जगा है मतलब दो बंदे आगे बैठ सकते हैं तीन बंदे पिछे सकते हैं और क्या करते हैं यहां जो टिक्की वाले यहां पर क्या कैते हैं तीन बड़े-बड़े-बाई बॉरी बैसमील ऑगी है जिसके सरनर ड्रावड पर बाई कार पलटने का कोई चांस नहीं था और काफी बहतरीन सी सूपरकार रही है ना इलेक्ट्रिक सूपरकार और यहां बाई हम आ चुके हैं इसके एंटरेंस पर निचे फ्लोर में लाइट लगा रखेस होटल के है ना और यह पूरा सीकेट होटल है पानी के बीच मना हुआ यह भाई पूरा मतलब यहां पर पहाड के अंदर एक खड़ा सा था इसके अंदर पूरे पानी भर दिया गया और जब यह होटल बनाए तो इस वैसे काफ़जा सीकेट है रात को इतना पानी यहां पर दिखता नहीं है लेकिन भाई यह पानी के निच्चे बना हुआ तो य इन्होंने इसी रखा था कि और कोई बोजा सीगेट काम करना हो तो वह यहां पर करेंगो भाई इसके निच्चे दो फ्लोर है यह ग्रांड फ्लोर है इसके अंडर वॉटर दो फ्लोर है तो दूसरे पर चलते हैं वैसे यहां पर घुशने का एक हो तरीक है यह क्या तरीका जाती है क्योंकि यहां पर गाड़े वाड़े रख्यों है काफी सारी तो अगर किसी को भागना हो यहां पर कोई मुसीबत आ जाए तो यहां से भागने बहुत असान है यहां से सिद्धा होके और सड़क पे निकल जाओ है ना यहां अंडर वाटर पार्क हुए पूरी यहां किरसे जाओ फिर य Κाने लिए यहां में पर पासे काफे साइब यहां ड़कां पानी यहां तूना इसे मां रखते हैं वन्हां पर метडी है एक सब्सक्राइब कर जाकर यहां यहां प्राइग सब्सक् complainriters प्लेट तो प्रायविइच और प्याज़ाइव प्राइजowania चलयई तो यहां से ऐसे करके और भाई निकल सकते हैं ठीक है यहां से सिद्धा हम भाई निकल जाएंगे भी अंदेरा है तो दिखने का नहीं इतना लेकिन भाई निकल सकते हैं हम यह से बाहर है न तो भाई जैसे कि वहाई सिम्योन से बात वीचे तो सिम्योन ने हमें क्या बताया कि वहाँ पे हमारा हेलिकोप्टर क्रेश होने के बाद हम तो भाई जा के छुप गए थे इतने टाइम में लेस्टर ने क्या करा हमारे जैसे दिखने वाले एक बंदे की बाई डेड़ बोडी जलाके और उस हेलिकोप्टर के अंदर डाल दी और एक उनी के बंदे को RPG के साथ मार बाई बाई जिसने बाद में जो वह बंदे सब गूम चाहते हैं किसी को भी कोई भी दिख जा तो पेलं पेल मच जाती है तो इस चीछ पे किसी को शक होगा निए और इस तरह से क्या है कोई देखने वाला भी नी बचा वाई जिस बंदे को दिखाया गया कि उसने RPG मारा उसे हमने दिखा दे कि किसी एजेंट निबाद यह होगा यहां पर क्या कहते हैं यह पूरा पूरा भाई रिजिदेंशल सा इरिया यहां पर कई सारे बंदे भी आगार्ड फोगा रहा है लेकिन सब लैस्टर के जो हैं अर्टस्ट्वादी बंदे हैं तो एक तैसन का सब से न ही रख दिया ओर इसके बाद में यह बंद है असवाद सारे के सारे इसके टरस्ट्वर्धी यह बाइश से घता है यहां कर देखें कि यह प्लैटॉर्म सा अब्रणने के लिए बत्रूम है इस तो इसे कुले में कौन नाहेगा यार कोई भाई ऐसी कुछ सकता है बात्सुन गंदा है इतने खुले में कोन नाएगा भाई बाटब भी मतलब भी अख्खा हुआ है फिर भाई मैं तो नहाने वाला इस गंदा है यहां पर कंपीटो का काम होता है लोग CCTV कर देखते हैं वो सब करते हैं यह बार है यहां पर यह भाँ पूरा बैसिकली और यहां पर पूल लग रखा है जो वो नहीं होता है पूल ढेवल गेव होंता है इसे खेलने के लिए हैं बaning बहुत का परस्टनल ओफिस है ठीक है बोस भाई यहाँ पर रहता है तो जिब लैस्टर बोस हो रहता है यहाँ पर यहाँ पर सोने वाला कमरा है यह तो गोल्ट वाला नहीं sleeping वाला रूम है ना यहां पर आने के बाद यह बड़ा सा टीवी है और यहां पर सो सकता है मस्त और भाई इसे पता नहीं क्यों ठाक है पैसों के पास चोकी दारा करने के लिए लेकिन जो भी हो हम यहां से निकलते हैं अब क्या शेक भी पीछे नहीं आने का क्योंकि उसे लगता है कि उसका बदला बदला पूरा हो गया ठीक है तो हमारे से मैटर नहीं करने आने का ठीक है वाई लोग ऐधे वीडियो बस इतने है अगध में पता है क्या करना लाइक कमेंट से सुफब्सक्राइब को जाँआँ और मिलते हैं बाई कि तरह अगली वाजी वीडियो में